लोक सेवा आयोग नए सिरे से शुरू करेगा भर्ती प्रक्रिया। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पेपर लीक विवादों में आने से पहले पाँच हज़ार से अधिक पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू कर चुका है, जिनमें लाखों अभ्यर्थियों ने इन पदों के लिए आवेदन किया है। जब सरकार के फैसले के बाद लोक सेवा आयोग इन पदों के लिए नए सिरे से भर्ती प्रक्रिया शुरू करेगा। समूहगत पदों की भर्ती प्रक्रिया में पेपर लीक व घपले उजागर होने के बाद सरकार ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तेईस भर्तियों को लोक सेवा आयोग के माध्यम से कराने का फैसला लिया है, जिनमें करीब सात हज़ार पद शामिल हैं। हालाँकि यूके ट्रिपल एस सी पाँच हज़ार से अधिक पदों के लिए विज्ञप्ति जारी कर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर चुका है, जिसमें सहकारिता पर्यवेक्षक चौंसठ पदों के लिए चौबीस जनवरी 2022 को हुई थी। पुलिस कांस्टेबल पदों के लिए हजारों युवाओं ने किया आवेदन। पुलिस विभाग में कांस्टेबल के सात सौ पिचासी, पीएससी के और आईआरबी में दो सौ इक्यानवे, अग्निशमक विभाग में फायरमैन के चार सौ पैंतालीस पदों को मिलाकर कुल पंद्रह सौ इक्कीस पदों के लिए तीन जनवरी 2022 को आवेदन प्रक्रिया शुरू की गई थी। ऑनलाइन आवेदन शुरू किए गए। इसके अलावा गन्ना पर्यवेक्षक के अठहत्तर पदों के लिए सत्ताईस जनवरी 2022 से ऑनलाइन आवेदन भरे गए। सहायक सांख्यिकी अधिकारी व शोध अधिकारी के तिरानवे पदों के लिए दिसंबर 2021 में आवेदन मांगे गए। रद्द परीक्षाओं की जाँच होगी मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग बनने के बाद से एक ही कंपनी काम कर रही थी, इसलिए जिन भर्ती प्रक्रियाओं के रिजल्ट अभी नहीं निकले हैं उनको रद्द किया गया है। उन्होंने कहा कि सरकार इन भर्तियों की भी जाँच करवाएगी। शुक्रवार को कैबिनेट ने यूके ट्रिपल एस सी की ओर से कार्रवाई गई वाहन अनुदेशक, कौशल विकास, मत्स्य निरीक्षक, मुख्य आरक्षी, दूर पुलिस दूरसंचार और पुलिस रैंकर्स भर्ती रद्द करने का फैसला लिया है। इन भर्तियों की परीक्षा हो चुकी थी। शनिवार को सर्वे चौक स्थित I R D T R D में कार्यक्रम में शामिल होने के बाद ने पत्रकारों से कहा कि रद्द भर्ती की भी जाँच करवाई जाएगी। स्नातक स्तरीय परीक्षा में धांधली करने वाली कंपनी शुरू से ही चयन आयोग में काम कर रही है, इसलिए इन परीक्षाओं की जाँच की जाएगी। बोले आयोग से शुरू से एक कंपनी काम करी थी, इसलिए लिया फैसला। अब नई भर्तियाँ लोक सेवा आयोग कराएगा, इसलिए इसका कैलेंडर भी जल्द जारी होगा। सीधी भर्ती फार्मूले पर एलटी शिक्षकों में आक्रोश। इंटर कॉलेज में लंबे समय से बड़ी संख्या में पद रिक्त थी, इसे देखते हुए कैबिनेट ने पचास फीसदी पदों के लिए विभागीय हेडमास्टर और प्रवक्ता से सीधी भर्ती के जरिए नियुक्त करने का निर्णय लिया। पेपर लीक मामले में ईडी ने भी शुरू की पड़ताल, गिरफ्तार आरोपियों की संपत्तियों का जुटा रही है ब्यौरा। हाकम की कुछ संपत्तियाँ, साकरी में आलीशान रिजॉर्ट, बारह बीघा का सेब का बगीचा भी लीज पर, देहरादून में पत्नी के नाम पर मकान। तो यहाँ पर यह है पेपर लीक मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने भी आरोपियों की संपत्तियों के बारे में ब्यौरा जुटाना शुरू कर दिया है। बताया जा रहा है कि ईडी इस मामले में जल्द एफआईआर दर्ज कर सकती है।
भर्ती घोटाले में तकनीकी सबूत जुटा रही है एसटीएफ। भर्ती एजेंसी से जुड़े लोगों और सेंटर संचालकों की सीडीआर खंगालेंगे। तकनीकी साक्ष्यों के आधार पर जल्द हो सकती है बड़ी कार्रवाई। वन दरोगा भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा में नकल माफिया के गठजोड़ का पर्दाफाश करने में एसटीएफ को समय लग रहा है। सूत्रों के मुताबिक ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि एसटीएफ दिल्ली की भर्ती एजेंसी, परीक्षा सेंटरों और निरीक्षकों की सीडीआर का इंतजार कर रही है, जिससे पूरी सच्चाई सामने आने की उम्मीद है। इसके अलावा नकल कराने में सबकी भूमिका के तकनीकी साक्ष्य भी जुटाए जा रहे हैं। नौकरियाँ बेचकर जुटाई संपत्तियाँ जल्द होगी जब्त। मूसा की गई संपत्ति यहाँ पर सैंतीस आरोपियों की हो चुकी है अब तक भर्ती घपले में गिरफ्तारी। इक्कीस लोगों पर गैंगस्टर लगाया जा चुका है। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के भर्ती घपले में गिरफ्तार आरोपियों की कमाई, अवैध संपत्तियों की जब्ती की कार्रवाई जल्द हो सकती है। एसटीएफ की टीमें सरगना सैयद सादिक मूसा समेत जिला पंचायत सदस्य हाकम सिंह रावत, लखनऊ निजी कंपनी के मालिक राजेश चौहान, धामपुर के माफिया केंद्रपाल, रामनगर के चंदन मनराल समेत तमाम आरोपियों की अवैध संपत्तियों का ब्यौरा जुटा रही है। इस मामले में सैंतीस आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है, जबकि इक्कीस लोगों पर गैंगस्टर का आरोप लगाया जा चुका है। पेपर लीक पूर्व सचिव समेत पाँच की जाँच विजिलेंस के हवाले। पेपर लीक में अब अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से भी जाँच घूम गई है। शासन में आयोग के पूर्व सचिव संतोष बड़ोनी, पूर्व परीक्षा नियंत्रक नारायण सिंह डांगी, तीन अनुभाग अफसरों के खिलाफ विजिलेंस जाँच के आदेश दिए गए हैं। बाईस जुलाई को स्नातक स्तरीय परीक्षा में पेपर लीक मामले में केस दर्ज किया गया। अब तक सैंतीस गिरफ्तारियाँ हो चुकी हैं। पूर्व परीक्षा नियंत्रक और तीन अनुभाग अधिकारी के दायरे में दरोगा भर्ती में जल्द जारी होंगे नोटिस। स्नातक स्तरीय परीक्षा में धांधली की जाँच के दौरान दर्जनों भर्तियों में घपले की बात सामने आई थी। इनमें से एक 2015 में सीधी दरोगा भर्ती, इसके लिए भी पुलिस मुख्यालय ने विजिलेंस जाँच की सिफारिश की थी। पिछले दिनों शासन के आदेश हो गए थे। निदेशक विजिलेंस अमित सिन्हा का कहना है कि देहरादून सेक्टर में इस मामले की जाँच शुरू कर दी गई है। टीमों बनाकर अब पूछताछ के लिए नोटिस जारी किए जाएँगे। युवाओं के साथ नहीं होगा धोखा, भर्ती कैलेंडर जल्द होगा जारी। तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने युवाओं से निराश न होने की अपील की है। उन्होंने दावा किया है कि बेरोजगार युवाओं के साथ धोखा नहीं किया जाएगा। प्रदेश के विभिन्न विभागों में भर्ती के लिए जल्द ही परीक्षा का कैलेंडर जारी किया जाएगा। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने रोजगार मुहैया कराने के वायदे को दोहराया। बोले सीएम, पारदर्शी तरीके से कराई जाएगी सभी भर्ती परीक्षाएँ। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग को दी भर्ती की जिम्मेदारी। जल्द ही भर्ती परीक्षा का कैलेंडर भी जारी कर दिया जाएगा।
पांच परीक्षाएं रद्द करने के निर्णय पर उन्होंने कहा कि युवाओं को निराश होने की जरूरत नहीं है, उनके साथ अन्याय नहीं होने दिया जाएगा। जल्द ही सभी भर्ती परीक्षाएं समयबद्ध तरीके से कराई जाएगी। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग को भर्ती की जिम्मेदारी दी गई है। पेपर लीक प्रकरण में लिप्त RMS techno solution private limited ने कराई थी ऐसी भर्तियां, ऐसे में इन्हें संदेह के आधार पर रद्द किया गया है। तो ये थी आज की जानकारी। आप फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।